हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं B S S C B S S C sorry एक मिनट, हम लोग डिस्कस करने वाले हैं B S S C का सेट टू सेट टू के इम्पोर्टेंट है जो पचास जीके जीएस का क्वेश्चन, पचास जीके का क्वेश्चन। तो आप लोग सभी बताइएगा कि इसमें से कितने प्रश्नों को आपने सही उत्तर दिए हैं। और साथ ही उसके बाद मैं जीएस का जीएस का है जो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन वो अलग से कराऊंगा, क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाता है, तो ज़्यादा देर वीडियो लंबा होने के कारण मैं जीके का पचास क्वेश्चन अलग से, इसका अलग से सेट करा रहा हूँ और जीएस का पचास। तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। और साथ में ये है जो Kiran Publication का बहुत ही इम्पोर्टेंट बुक होता है जो सभी एग्जामों के लिए Kiran Publication का है, तो सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है। तो आप लोग जल्दी से तैयार हो जाइए सेट करने के लिए। तो आज का जो फर्स्ट प्रश्न है, आज का जो फर्स्ट प्रश्न है, आज का जो फर्स्ट प्रश्न है आप लोगों के सामने एक नंबर कि निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा की व्यापार समिति के व्यवस्थापन के पहले अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर एक है, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा की व्यापार समिति के व्यवस्थापन के पहले अध्यक्ष थे। एक में है जवाहरलाल नेहरू, दो में कन्हैया लाल मानिक लाल मुंशी, तीन में हरेंद्र कुमार मुखर्जी और चार में सच्चिदानंद सिन्हा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, कन्हैया लाल मानिक लाल मुंशी। और इनके बारे में बता देता हूँ, कन्हैया लाल मानिक लाल मुंशी जो थे ये संविधान सभा के संविधान सभा के कार्य कार्यकारिणी कार्यकारिणी समिति के अध्यक्ष थे। बहुत इम्पोर्टेंट प्रश्न है, तो जो इम्पोर्टेंट नोट्स रहेंगे वो आप लोग लिखिए। कार्यकारिणी समिति, अगर आपसे पूछ दे कि यह संविधान सभा के कार्यकारिणी समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो ये कन्हैयालाल मानिकलाल मुंशी थे। और सच्चिदानंद सिन्हा के बाद संविधान सभा के अस्थायी सदस्य बहुत बार पूछा भी गया है, आप लोग अगर एग्जाम दिए होंगे तो पूछा गया है कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो सच्चिदानंद सिन्हा। और अगर जो अस्थायी अध्यक्ष पूछे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अगर अस्थायी अध्यक्ष पूछे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तो इन सभी बातों के भी आप लोग नोट करते चलिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दो आपका है, क्वेश्चन नंबर दो है क्वेश्चन नंबर दो है आपका कि अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए किसे विदेशों में भेजा था। तो एक में है संघमित्रा, दो में है कुणाल, तीन में है देवान देवनाम प्रिय और चार में इनमें से कोई नहीं। तो अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए किसे विदेश भेजा था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संघमित्रा। अगर आपसे पूछे कि संघमित्रा अशोक की कौन थी, तो ये अशोक की थी पुत्री।
और ये संघमित्रा के साथ एक और गए थे जिसका नाम था महेंद्र। तो महेंद्र था जो महेंद्र था जो वो अशोक का पुत्र था। तो इन सभी बातों को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और किस लिए गए थे? तो बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए गए थे। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका तीन है। तीन नंबर क्वेश्चन है आपका कि चौथ क्या है? चौथ क्या है? तो चौथ है, या ऑप्शन एक में है शिवाजी द्वारा लगाया गया धार्मिक कर, दो में है शिवाजी द्वारा लगाया गया मार्ग कर, तीन में है अशोक द्वारा लगाया गया सिंचाई कर, चार में है शिवाजी द्वारा पड़ोसी राज्यों पर लगाया गया भू संपत्ति कर। तो चौथ का अर्थ होता है, चौथ का अर्थ होता है एक चौथाई। चौथ का अर्थ अगर आपसे पूछे तो इसका अर्थ होता है एक चौथाई। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, चौथ था जो शिवाजी द्वारा पड़ोसी राज्यों पर लगाया गया भू संपत्ति कर था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है फोर। फोर नंबर क्वेश्चन है कि दल बदल भारत में सॉरी दल रहित लोकतंत्र का प्रस्ताव किसने रखा था? दल रहित लोकतंत्र का प्रस्ताव किसने रखा था? एक में है जयप्रकाश नारायण, बी दो में महात्मा गांधी, तीन में विनोबा भावे और चार में एस ए डांगे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number A Jayaprakash Narayan. और अगर बहुत बार एग्जामों में पूछा गया है कि संपूर्ण क्रांति के जनक किसे कहा जाता है, संपूर्ण क्रांति आप लोग बहुत बार बहुत बार एग्जामों में पूछा गया है कि संपूर्ण क्रांति के जनक किसे कहा जाता है, तो जयप्रकाश नारायण को। और विनोबा भावे से भी एक इम्पोर्टेंट प्रश्न पूछा जाता है कि पवनार आश्रम की स्थापना किसने किए थे? पवनार आश्रम पवनार आश्रम की स्थापना किसने किए थे? तो विनोबा भावे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर जो है आपका फाइव है। फाइव नंबर क्वेश्चन है कि उड़ीसा उड़ीसा के कोणार्क मंदिर के निर्माता थे। एक में है कनिष्क, दो में है राजा नरसिंह देव प्रथम, तीन में है पुलकेशी और चार इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राजा नरसिंह देव प्रथम। कब कराए थे? तो बारह सौ पचास ईस्वी में कराए थे। आप लोग याद रखिएगा, कभी कभी ईस्वी पूछ देता है कि उड़ीसा के कोणार्क मंदिर की स्थापना कब हुई थी, तो बारह सौ पचास ईस्वी में राजा नरसिंह देव प्रथम ने कराए थे। और ये एक और क्वेश्चन पूछता है कि ब्लैक पैगोडा के नाम से किसे किसे जाना जाता है? ब्लैक पैगोडा पैगोडा बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि ब्लैक पैगोडा के नाम से किसे जाना जाता है, तो ब्लैक पैगोडा के नाम से वो कोणार्क मंदिर को ही जाना जाता है। इन सभी बातों को आप लोग ध्यान रखिएगा, कहीं किसी भी प्रकार से क्वेश्चन आपको पूछ सकता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका छः है।
छः नंबर क्वेश्चन है कि अमावस्या तथा पूर्णिमा के दिन बृहद ज्वार भाटा की घटना घटित होती है क्योंकि उन दिनों, तो ऑप्शन एक में है उन दिनों, एक मिनट, ऑप्शन ऑप्शन एक में है आपका चंद्रमा एवं पृथ्वी एक दूसरे के लंबवत होते हैं, दो में है सूर्य तथा चंद्रमा लंबवत होते हैं, तीन में है सूर्य पृथ्वी तथा चंद्रमा सरल रेखा में होते हैं और चार में है सूर्य तथा पृथ्वी लंबवत होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, सूर्य पृथ्वी तथा चंद्रमा सरल रेखा में होते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि सूर्य ग्रहण सूर्य सूर्य ग्रहण किस दिन लगता है, तो सूर्य ग्रहण जो आप लोगों का लगता है वो लगता है अमावस्या के दिन। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है ये सब प्रश्न, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। पूर्ण सूर्य सूर्य ग्रहण कब लगता है? अमावस्या के दिन। और चंद्र ग्रहण आपका है जो पूर्णिमा को लगता है। आप लोग नोट कर लीजिएगा इन सभी बातों को, पूछता है बहुत बार कि सूर्य ग्रहण कब लगता है तो अमावस्या के दिन, और चंद्र ग्रहण आपका है जो पूर्णिमा के दिन लगता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो क्वेश्चन नंबर आपका ये कितना हो गया, छः सात, क्वेश्चन नंबर सात है। सात नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार की द्वितीय राजभाषा क्या है? बिहार की द्वितीय राजभाषा क्या है? एक में भोजपुरी, दो में मैथिली, तीन में उर्दू, चार में अंगिका। तो बिहार की द्वितीय राजभाषा है वो हो जाएगी आपकी उर्दू। अगर आपसे पूछे कि प्रथम राजभाषा क्या है, प्रथम राजभाषा क्या है, तो वो है हिंदी। प्रथम बिहार की प्रथम राजभाषा क्या है तो हिंदी, और दूसरा पूछे तो आपका उर्दू। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका आठ है। आठ नंबर क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था? किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था? तो सिखों के टोटल कितने गुरु थे? तो टोटल दस गुरु थे। और सिखों के दसवें गुरु कौन थे? तो गुरु गोविंद सिंह, जिनका जन्म स्थान कहाँ पे है? तो पटना में है, पटना में है, आप लोग याद रखिएगा। तो इसमें लेकिन क्वेश्चन पूछा गया है कि सिखों किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था? तो सच्चा बादशाह जो कहे थे वो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, गुरु हरगोविंद जी ने कहे थे। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है नौ, नौ नंबर क्वेश्चन है, बेरिया नामक जनजाति बिहार में कहाँ पाए जाते हैं? बेरिया नामक जनजाति बिहार में कहाँ पाए जाते हैं? एक में मुंगेर है, दो में नालंदा है, तीन में छपरा है, चार में वैशाली है। बेरिया नामक जनजाति बिहार में कहाँ पाए जाते हैं? तो टोटल आप लोग बताइएगा बिहार में कितने ज़िले हैं टोटल? तो अड़तीस ज़िले हैं। और फर्स्ट आ, सेट में मैंने पूछा था कि कांवर झील बिहार के किस ज़िले में स्थित है, तो आप लोग इसका भी उत्तर बता दीजिएगा। मैं बता देता हूँ, कांवर झील जो है बिहार के बेगूसराय बेगूसराय ज़िले में स्थित है। बेगूसराय बेगूसराय ज़िले में बिहार के कांवर झील है जो स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बेरिया नामक जनजाति है जो बिहार के मुंगेर जिला में पाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो दस दस नंबर क्वेश्चन है। दस नंबर क्वेश्चन है आपका कि राज्य विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम निर्धारित संख्या क्या है। राज्य विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम निर्धारित संख्या अधिकतम तो एक में है तीन सौ पचास, दो में है छः सौ, तीन में पाँच सौ और चार में सात सौ पचास। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो छः सौ है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है ग्यारह ग्यारह नंबर क्वेश्चन है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है आपका, भारत में अत्यंत दीर्घ दिन को होता है। दीर्घ दिन मतलब बड़ा दिन, बहुत बार पूछा जाता है सबसे बड़ा दिन किस तारीख को होता है, तो आप लोग दीर्घ दिन उसे ही कहते हैं। तो एक में है एक अप्रैल तेरह अप्रैल को, दो में है तेरह अक्टूबर, तीन में है इक्कीस जून और चार में है इक्कीस मार्च। तो आप लोग बताइएगा कि भारत में अत्यंत दीर्घ दिन कब होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन इक्कीस जून को होता है। एक प्रश्न और मैं आपसे पूछता हूँ, विषुव मतलब क्या होता है? विषुव विषुव मतलब क्या होता है? ये भी फर्स्ट सेट का क्वेश्चन है। तो विषुव मीन्स क्या होता है? तो विषुव का मतलब होता है जब दिन और रात, दिन और रात है जो बराबर होते हैं, मतलब दिन और रात एक ही समय का होता है, उसे विषुव कहते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका बारह है। बारह नंबर क्वेश्चन है कि सोलह सौ इक्यावन में मुगलों द्वारा बंगाल में किस स्थान पर ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार करने और फैक्ट्री बनाने की अनुमति दी गई थी? सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में। तो एक में है कलकत्ता, दो में है कासिम बाजार, तीन में है सिंगूर और चार में है वर्धमान वर्धमान। तो बताइएगा सोलह सौ इक्यावन में मुगलों द्वारा बंगाल में किस स्थान पर ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार करने और फैक्ट्री बनाने की अनुमति दी गई थी? तो और लोग आप बताइए कि बंगाल का विभाजन कब हुआ था? बंगाल का विभाजन कब हुआ था आप जल्दी से बताइएगा, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में या उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। और कमेंट करके बताइएगा कि बंगाल का विभाजन कब हुआ था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो कासिम बाजार। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका तेरह है। तेरह नंबर क्वेश्चन है तेरह नंबर क्वेश्चन है दीव, दीव एक द्वीप है। एक में है दमन से हटकर, दो में है गोवा से हटकर, तीन में है गुजरात से हटकर, चार में है महाराष्ट्र से हटकर। दीव एक द्वीप है, दमन और द्वीप। ऐसा नहीं आप मान लीजिएगा द्वीप यहाँ पे लिखा हुआ है तो दमन देखकर सीधा दमन आपका सही हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर है गुजरात से हटकर, यही आपका राइट आंसर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो चौदह, चौदह नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से हुआ सागर कौन सा है जो भूबद्ध है। भूबद्ध है मतलब स्थल से लगा हुआ है। एक में है लाल सागर, दो में है तिमोर सागर, तीन में है उत्तरी सागर और चार में है अरल सागर। तो आप लोग बताइएगा लाल सागर को भूमध्य सागर से कौन सा नहर जोड़ती है? भूमध्य। लाल सागर को लाल सागर से भूमध्य सागर को कौन सा नहर जोड़ता है? लाल सागर को भूमध्य सागर से कौन सा नहर जोड़ता है? तो इसे जोड़ता है स्वेज नहर। कौन सा नहर? स्वेज नहर है जो लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अरल सागर। अरल सागर है जो भूबद्ध है, अरल सागर है जो भूबद्ध है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो पंद्रह, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी के मार्ग में पाया जाता है? शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी के मार्ग पर पाया जाता है? तो एक में है कृष्णा, दो में है गोदावरी, तीन में है कावेरी, चार में महानदी। तो शिव समुद्रम जलप्रपात है जो आपका कहाँ है, किस राज्य में है? ये भी बहुत बार पूछा गया है। शिव समुद्रम जलप्रपात किस राज्य में है? कर्नाटक में है। और किस नदी पे है? तो ये आपका हो जाएगा कावेरी नदी। ऑप्शन नंबर तीन आपका है जो राइट हो जाएगा। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो एक मिनट, क्वेश्चन नंबर आपका सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह है आपका प्रश्न सोलह नंबर है कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग सभी बता सकते हैं इसका राइट आंसर। एक में है चंद्रशेखर आजाद, दो में सुभाष चंद्र बोस, तीन में भगत सिंह, चार में इकबाल। तो इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो एक में चंद्रशेखर आजाद। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन तीन, भगत सिंह। तो भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? तो आप सभी जानते हैं कि तेईस मार्च तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को भगत सिंह को फांसी दी गई थी। और कितने वर्ष में? तो तेईस वर्ष में ही दिए गए थे, तेईस वर्ष की उम्र में भी। और चंद्रशेखर आज़ाद की मृत्यु किस पार्क में हुई थी हुआ था? ये भी बहुत बार फुल पूछता है। तो अल्फ्रेड अल्फ्रेड Alfred National Park, Alfred National Park में चंद्रशेखर आज़ाद की मृत्यु हुई थी। और सुभाष चंद्र बोस ने सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब की गई किया था? तो उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किए थे। तो आप लोगों का इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिए थे? तो ऑप्शन नंबर तीन है जो भगत सिंह ने दिए थे। क्वेश्चन नंबर सत्रह है आपका, सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि भारत का अमर राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को ने लिखा है, किसने लिखा है? भारत का अमर राष्ट्रीय गीत, एक राष्ट्रगान होता है और एक राष्ट्रीय गीत, तो इसमें राष्ट्रीय गीत की बात की गई है। वंदे मातरम हमारा राष्ट्रीय गीत है। तो एक में है रविंद्रनाथ टैगोर, दो में है शरद चंद्र चटर्जी नहीं शरद चंद्र चट्टोपाध्याय, तीन में बंकिम चंद्र चटर्जी और चार में सुरेंद्रनाथ बंदोपाध्याय। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, तो आप लोग जल्दी से बताइएगा इसका राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वंदे मातरम को option number C Bankim Chandra Chatterjee ने लिखे थे लिखे थे। ये आपसे ये भी पूछ सकता है कि वंदे मातरम है जो किस पुस्तक से लिया गया है, तो बंकिम चंद्र चटर्जी की एक पुस्तक है जिसका नाम है आनंद मठ। आनंद मठ आनंद मठ पुस्तक से लिया गया है। और ये बंकिम चंद्र चटर्जी बांग्लादेश, जो हमारा पड़ोसी देश है बांग्लादेश, जहाँ की अभी पी एम शेख हसीना है, आठवीं बार लगातार आठवीं बार पी एम बनी है। तो बांग्लादेश का भी राष्ट्रीय गीत किन्होंने लिखा है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने ही लिखा है, जिसका वहाँ का राष्ट्रीय गीत का नाम है आमार सोनार बांग्ला, आमार सोनार बांग्ला। तो इन सभी बातों को भी याद रखिएगा, पूछ देता है भारत का पड़ोसी देश की शेख हसीना लगातार कितनी बार है जो बांग्लादेश की पी एम बनी है, तो आप लोग याद रखिएगा आठ बार बनी है। अमार सोनार बांग्ला है जो कहाँ का राष्ट्रीय गीत है, तो बांग्लादेश का है। और राष्ट्रीय गान किन्होंने लिखे है जनगण मन, तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखे हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा बंकिम चंद्र चटर्जी। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका अठारह है। अठारह नंबर क्वेश्चन है कि प्राचीनतम अंतर्राष्ट्रीय एयरलाइन कौन सा है? तो एक में है एच के एल एम, दो में एयर कनाडा, तीन में क्वांटास एयरवेज और चार में एयर सहारा। एयर सहारा। बताइएगा इनमें से कौन है जो सबसे प्राचीनतम एयरलाइन है? तो इसमें एयर सहारा है जो भारत की एयरलाइंस है, ये है जो इंडिया की, बाकी है जो अलग देश का एयरलाइंस है, याद रखिएगा। सहारा एयरलाइंस पूछा जाता है किस देश का मतलब अंतर्राष्ट्रीय एयरलाइन है, तो इंडिया का है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपको H Dutch K L M, Dutch K L M होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका है जो उन्नीस, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि श्रेष्ठ कलाकृति हंस दम दमयंती को किसने चरित्र किया है? श्रेष्ठ कलाकृति हंस दमयंती को किसने चरित्र किया है? एक में है ए ई मेनन, दो में है राजा रवि वर्मा, तीन में रविन्द्रनाथ टैगोर और चार में अमृता शेरगिल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो, राजा रवि वर्मा ने हंस दमयंती को चित्रित किए हैं। कला एक कलाकृति है। और अभी मैंने बताया था रविन्द्रनाथ टैगोर ने क्या लिखे हैं, तो इन्होंने राष्ट्रीय गान क्या लिखे हैं, तो राष्ट्रीय गान लिखे हैं। राष्ट्रीय गान हमारा लोग हमारा राष्ट्रीय गान क्या है? जनगण मन। तो वही इन्होंने ही रविन्द्रनाथ टैगोर ने ही जनगण मन को लिखे हैं। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो बीस है, बीस नंबर क्वेश्चन है कि हेमा मालिनी की पहली हिंदी फिल्म किस वर्ष आई थी? तो एक में उन्नीस सौ पैंसठ, दो में है उन्नीस सौ छियासठ, तीन में उन्नीस सौ सड़सठ और चार में है उन्नीस सौ अड़सठ। तो आप लोग सभी जानते हैं कि हेमा मालिनी की फेमस मूवी कौन थी, तो वो था शोले। शोले कौन सा? शोले। तो हेमा मालिनी की पहली फिल्म हिंदी फिल्म किस वर्ष आई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में आई थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है इक्कीस, किसने रघुपति राघव राजा राम लिखा है? एक में है गांधी जी, दो में है टैगोर, चार में अरविंद घोष और तीन में अरविंद घोष और चार में विष्णु दिगंबर पलुस्कर। रघुपति राघव राजा राम ये जो भजन है गांधी जी का सबसे प्रिय भजन है। कितनी बार पूछा गया है कि गांधी जी का सबसे प्रिय भजन कौन सा है, तो है रघुपति राघव राजा राम। तो इसे किसने लिखा है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number four, Vishnu Digambar Paluskar ने लिखा है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो बाईस, बाईस नंबर क्वेश्चन है। बाईस नंबर है कि भारत में खाली स्थान में नया पैसा का नया पैसा का परिचय कराया गया था और उन्नीस सौ चौंसठ में उसका पूर्ण नामकरण किया गया था। तो कब है जो परिचय कराया गया था? आपके ऑप्शन में एक है उन्नीस सौ संतावन ईस्वी, दो में है उन्नीस सौ साठ ईस्वी, तीन में है उन्नीस सौ बासठ ईस्वी और चार में उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ संतावन ईस्वी में नया पैसा का परिचय कराया गया था और फिर उसे उन्नीस सौ चौंसठ में है जो उसका पुनः नामकरण किया गया था। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर। तेईस में है कि निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य राजस्थान से संबंधित है? लोक नृत्य राजस्थान से संबंधित है। तो इसके ऑप्शंस हैं, थोड़ा सा मैं ऑप्शंस देखता हूँ कौन सा ऑप्शन है, इसे बड़ा कर लेता हूँ थोड़ा ताकि आप लोगों को साफ दिखाई दे। अगर आप लोगों को धुंधला दिखाई देता है तो वीडियो की क्वालिटी थोड़ा सा दो सौ चालीस या तीन सौ साठ पे करके देख लीजिएगा। तो पूछा गया है कि राजस्थान का लोक नृत्य कौन था, कौन सा? एक में है रौफ, दो में है झोरा, तीन में है बीसी और चार में है सुईसनी। तो राजस्थान का जो लोक नृत्य है वो ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा सुईसनी। एक और लोक नृत्य है जिसका नाम है घूमर, घूमर घूमर घूमर, सुईसनी घूमर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो चौबीस। थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ ताकि आप लोग थोड़ा सा और छोटा, हाँ इतना ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका चौबीस है कि भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है। सिंपल सा क्वेश्चन है। एक में नारियल, दो में है चंदन, तीन में है बट और चार में है नीम। तो सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग है जो कमेंट में दीजिएगा। मैं इस क्वेश्चन का आंसर छोड़ता हूं आप लोगों के लिए, सिंपल सा क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो पच्चीस, पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने पंद्रह सौ छह ईस्वी में नई आगरा नई आगरा बसाकर उसे अपनी राजधानी बनाया। नई आगरा कितना ईस्वी में? पंद्रह सौ छह ईस्वी में। तो एक में है बलहोल लोदी, दो में है सिकंदर लोदी, तीन में है अकबर लोदी और चार में है इब्राहिम लोदी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, सिकंदर लोदी। कितना बार ये भी पूछा गया है कि सिकंदर लोदी ने आगरा की स्थापना कब की थी, तो आप लोग डेट याद रखिएगा, बहुत बार पूछा गया है पंद्रह सौ छह ईस्वी में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो छब्बीस, छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, इसमें है बलवंत राय मेहता कमेटी ने सुझाव दिया था कि पंचायती राज की संरचना का स्तर होना चाहिए। पंचायती राज की संरचना का स्तर होना चाहिए। एक में है ग्राम स्तर पे ब्लॉक और जिला, दो में है मंडल और जिला, तीन में है ग्राम, जिला और राज्य, चार में है ग्राम, मंडल, जिला और राज्य। तो जल्दी से बताइएगा, बलवंत राय मेहता कमेटी ने सुझाव दिया था कि पंचायती राज की संरचना का स्तर होना चाहिए। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ग्राम स्तर पे, ब्लॉक और जिला स्तर पे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है सत्ताईस, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है। थोड़ा सा सर्दी हो गया है तो उसके लिए सॉरी मैं बोलता हूँ आप लोगों से, काफ़ी कस के हो गया है। तो सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है आपका सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन कहाँ स्थित है? सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन कहाँ स्थित है? एक में श्रीहरिकोटा कहाँ पड़ता है? तो आंध्र प्रदेश में। दो में है सोलापुर महाराष्ट्र, तीन में है सालेम तमिलनाडु, चार में है वारंगल आंध्र प्रदेश। तो बताइएगा सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन कहाँ स्थित है? तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका अट्ठाईस है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि व्यक्तिगत ओलंपिक स्वर्ण पदक पाने वाले प्रथम भारतीय का नाम क्या है? एक में है के डी जाधव, दो में है पी टी उषा, तीन में अभिनव बिंद्रा, चार में है सी के नायडू। पी टी उषा को आप लोग जानते हैं कि उड़न परी के नाम से किसे जाना जाता है, पूछा गया है क्वेश्चन, उड़न परी के नाम से किसे जाना गया है? तो पी टी उषा को। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर तीन अभिनव बिंद्रा है, जिन्होंने सबसे पहले व्यक्तिगत ओलंपिक में स्वर्ण पदक पाने वाले प्रथम भारतीय थे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो उनतीस, क्वेश्चन नंबर आपका है उनतीस, उनतीस है जो उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि बिहार के कितने जिले में पूर्ण संपूर्ण साक्षरता अभियान पूरा किया है? तो एक में है ग्यारह, दो में है चौबीस, तीन में है सत्ताईस और चार में है तेईस। तो आप लोग बताइए बिहार में टोटल कितने ज़िले हैं? टोटल है जो अड़तीस ज़िले हैं। तो अड़तीस में से कितने ज़िले हैं जिन्होंने संपूर्ण साक्षरता अभियान पूरा किया है? तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, चौबीस में संपूर्ण साक्षरता अभियान पूरा किया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका तीस है। तीस नंबर क्वेश्चन है कि काला रंग, काला रंग का ध्वज क्या दर्शाता है? काला रंग का ध्वज क्या दर्शाता है? एक में क्रांति या भय, दो में शांति, तीन में विरोध और चार में युद्ध वीर। तो जल्दी से बताइएगा काला रंग का जो ध्वज है वो किस रंग को दर्शाता है? तो जल्दी से बताइएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा काला झंडा है जो विरोध का विरोध का प्रतीक माना जाता है। अगर आपसे पूछे कि लाल झंडा किसका प्रतीक माना जाता है, तो लाल झंडा है जो हमेशा युद्ध युद्ध का प्रतीक माना जाता है। लाल झंडा किसका प्रतीक माना जाता है? युद्ध का। और अगर आपसे पूछे कि नीला झंडा किसका प्रतीक माना जाता है, सभी नोट कर लीजिएगा, पूछता है तो नीला झंडा है जो बहादुरी बहादुरी और सतर्कता, बहादुरी और सतर्कता का प्रतीक माना जाता है। इन सभी बातों को आप लोग याद रखिएगा। काला झंडा है जो विरोध का, लाल झंडा है जो युद्ध का और नीला झंडा है जो बहादुरी और सतर्कता का प्रतीक माना जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है क्वेश्चन नंबर आपका है इकतीस। इकतीस नंबर क्वेश्चन है इकतीस नंबर क्वेश्चन है इकतीस नंबर क्वेश्चन है आपका, एक मिनट, हाँ इकतीस नंबर क्वेश्चन है school of school of aviation medicine air force कहाँ स्थित है? School of aviation medicine air force कहाँ स्थित है? एक में है आपका इलाहाबाद, दो में हैदराबाद, तीन में बेंगलुरु, चार में जलाहल्ली। तो जल्दी से बताइएगा कहाँ स्थित है, तो जल्दी से बताइएगा। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन बेंगलुरु में है। और इसे उनतीस मई उनतीस मई आप लोग याद रखिएगा, उनतीस मई उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को खोला गया था। उनतीस मई उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को बंगलौर के कर्नाटक में खोला गया था स्कूल ऑफ एविएशन मेडिसिन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है बत्तीस, बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि मंडी की परिभाषा क्या है? मंडी की परिभाषा क्या है? एक में है आपका मर्यादित समय के लिए आर्थिक प्रवृत्ति की गति धीमी होती है। दो में है वह समय जिसमें बेकारी बढ़ती है और मांग और उत्पादन गिरता है। तीन नंबर आपका तीसरा ऑप्शन है, तीसरा ऑप्शन है आपका, हाँ तीसरा ऑप्शन है, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। तीसरा ऑप्शन है वह समय जिसमें मांग के अभाव से माल का संग्रह बढ़ता है। और चार में है उपयुक्त सभी विकल्प। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, उपयुक्त सभी विकल्प सही है, सभी विकल्प सही है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो तैतीस, तैतीस नंबर है कि अरुणाचल प्रदेश पर किस हाई कोर्ट का क्षेत्राधिकार है? अरुणाचल प्रदेश पर किस हाई कोर्ट का क्षेत्राधिकार है? एक में है गुवाहाटी, दो में है मुंबई, तीन में कोलकाता और चार में चंडीगढ़। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक गुवाहाटी का है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है जो चौंतीस, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि अकबरी मस्जिद कहाँ स्थित है? एक में है मनेर, दो है वैशाली, तीन में है गया और चार में है भागलपुर। अकबरी मस्जिद कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक मनेर में स्थित है अकबरी मस्जिद। अकबरी मस्जिद कहाँ स्थित है? तो मनेर में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका पैंतीस है, महाबलेश्वर कहाँ स्थित है? महाबलेश्वर की पहाड़ियाँ बहुत बार पूछी गई कि महाबलेश्वर की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है, ये भी क्वेश्चन बनता है। तो इसमें सीधा पूछा गया है महाबलेश्वर कहाँ स्थित है, तो एक में है महाराष्ट्र, दो में है राजस्थान, तीन में है मध्य प्रदेश, चार में है हिमाचल प्रदेश।
तो जल्दी से बताइएगा कि महाबलेश्वर कहाँ स्थित है। तो महाबलेश्वर आप लोग इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, महाराष्ट्र में स्थित है। और मध्य प्रदेश को और किन नामों से जाना जाता है, जल्दी से आप लोग बताइएगा। मैं एक नाम बता देता हूँ मध्य प्रदेश को, जो कि आपका एक दाल के नाम पर पड़ा है, जो कि एक दाल के नाम पे मध्य प्रदेश का वो नाम पड़ा है। तो उस वो कौन सा नाम है आप लोग कमेंट में करके बताइएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका छत्तीस है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसमें राज्यसभा की कोई भूमिका नहीं होती है। एक में है उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में, दो में है अध्यक्ष स्पीकर के निर्वाचन में, तीन में है राष्ट्रपति के महाभियोग में और चार में है उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का। तो आप लोग बताइएगा कि मैंने कल ही बताया था राज्यसभा किस तरह का सदन है। तो राज्यसभा एक अस्थायी सदन है जो कभी भी भंग नहीं किया जा सकता है। और राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है, तो छः वर्ष का होता है, छः वर्ष का होता है, ये भी याद रखिएगा। तो और ये उच्च उच्च स्तरीय सदन है, लोकसभा जो निम्न स्तरीय सदन है। तो इसमें पूछा क्या गया है कि निम्नलिखित में से किसमें राज्यसभा की कोई भूमिका नहीं होती है। तो इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर दो, अध्यक्ष स्पीकर के निर्वाचन में। और आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि राज्यसभा के अध्यक्ष कौन होते हैं, तो राज्यसभा के अध्यक्ष जो होते हैं वो होते हैं कौन, उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति होते हैं। आप लोग याद रखिएगा। बहुत बार पूछा गया है कि राज्यसभा के अध्यक्ष कौन होते हैं, तो उपराष्ट्रपति होते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका जो सैंतीस है, सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि डेमोक्रेसी शब्द किसी भाषा से उत्पन्न हुआ है, सही विकल्प चुने। मतलब डेमोक्रेसी शब्द किस भाषा से उत्पन्न हुआ है, एक में है लैटिन, दो में है फ्रेंच, तीन में है जर्मन और चार में है ग्रीक। तो जल्दी से बताइएगा कि डेमोक्रेसी शब्द किस भाषा से उत्पन्न हुआ है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, ग्रीक से हुआ है। मैं थोड़ा तेज़ी से अब क्वेश्चन करता हूँ क्योंकि टाइम ज़्यादा हो रहा है, तो सिर्फ क्वेश्चन आंसर करता हूँ। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका अड़तीस है, थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन है, चलिए कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है आपका कि मार्टर कासिम सुलेमानी के नाम पर रखी गई मिसाइल के बारे में गलत कथन चुने। मार्टर कासिम सुलेमानी, तो एक में है यह सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है, दो में है यह मिसाइल ईरान और रूस द्वारा संयुक्त रूप से तैयार की गई है, तीन में है इस मिसाइल की रेंज चौदह सौ किलोमीटर है, चार में है यह मिसाइल ईरान की है। तो गलत कथन चुनना है, तो इसमें तीन सही है एक गलत है। तो यह सतह सतह से मार करने वाली मिसाइल है, ये बिल्कुल सही है। यह मिसाइल ईरान रूस द्वारा संयुक्त रूप से तैयार की गई है, तो ये गलत है।
यह मिसाइल की रेंज चौदह सौ किलोमीटर है, बिल्कुल सही है। और यह मिसाइल ईरान की है, ये भी सही है। तो इसमें गलत कौन सा है? गलत आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यह मिसाइल ईरान और रूस द्वारा संयुक्त रूप से तैयार की गई है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका है उनचालीस। उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, बिहार राज्य का गोपालगंज जिला किस लिए प्रसिद्ध है? गोपालगंज जिला, एक में सोरा उत्पादन, दो में सेलखड़ी उत्पादन, तीन में टिन उत्पादन और चार में ग्रेफाइट उत्पादन। तो आप लोग बताइए कि ग्रेफाइट किसका अयस्क है, ग्रेफाइट किसका अयस्क है बताइएगा आप लोग। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सोरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है बिहार का गोपालगंज जिला। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर चालीस है आपका, इधर प्रश्न है चालीस नंबर क्वेश्चन है, डिफेंस फोर्सेज की सर्वोच्च कमांड का अधिकार किसके पास है? डिफेंस फोर्सेस की सर्वोच्च कमांड, सर्वोच्च कमांड का अधिकार किसके पर किसके पास होता है? तो इसके जो ऑप्शन है, मैं ऑप्शन देख लेता हूँ। ऑप्शंस चालीस नंबर का, हाँ चालीस नंबर का है। तो आपका है एक में है फील्ड मार्शल, दो में कमांडर इन चीफ, तीन में प्रधानमंत्री और चार में भारत का राष्ट्रपति। तो जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा चालीस नंबर क्वेश्चन का आंसर आप लोग जल्दी से दीजिएगा कि क्या हो गया चालीस का। सिंपल क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाइए और बताइए तुरंत। डिफेंस फोर्सेस की सर्वोच्च कमांड का अधिकार किसके पास होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, भारत के राष्ट्रपति के पास होता है। सभी थल सेना हो, स्थल स्थल सेना हो, वायु सेना हो या नौसेना हो, सभी का प्रमुख जो होता है वो कौन होता है? भारत का राष्ट्रपति ही होता है। प्रधानमंत्री भारत के लोकसभा में बहुमत दल का नेता होता है। आप लोग याद रखिएगा, प्रधानमंत्री लोकसभा में बहुमत दल का नेता होता है। प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो कम से कम पच्चीस होना चाहिए और लोकसभा का सदस्य होना चाहिए, लोकसभा का सदस्य भी होना चाहिए। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका इकतालीस है, इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन है इकतालीस। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्रगीत का प्रथम गान कब हुआ था? राष्ट्रगीत का प्रथम गान मतलब राष्ट्रगीत गान कब गाया गया था, राष्ट्रगान। तो एक में है इंडियन नेशनल कांग्रेस की कलकत्ता की सभा में सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। दूसरा में भारत की भारत की बंदारनीय सभा द्वारा चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में। तीन में है भारत सरकार द्वारा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनसठ को। और चार में उपयुक्त विकल्पों में से कोई नहीं।
तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका एक, सर्वप्रथम राष्ट्रगान है जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन कलकत्ता अधिवेशन में सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में गाया गया था। और किन्होंने? तो रविंद्रनाथ टैगोर। कुछ देर पहले ही मैंने बताया था कि राष्ट्रगान किनके द्वारा गाया गया है, तो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा गाया गया है। और राष्ट्रीय गीत बंकिम चंद्र चटर्जी। और राष्ट्रीय गीत को गाने में कितना सेकेंड का समय लगता है? तो बावन सेकेंड का, ये भी पूछा गया है, तो याद रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर है जो आपका बयालीस है। बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र सरकार का एक ऐसा तंत्र है जिसमें, प्रत्यक्ष लोकतंत्र सरकार का एक ऐसा तंत्र है जिसमें आपके ऑप्शंस हैं, एक में है लोग सिविल सेवकों को चुनते हैं, दो में है लोग अपने प्रतिनिधियों का सीधा निर्वाचन करते हैं, तीन में है लोग देश के नीति निर्माण कार्य तथा प्रशासन में सीधे भाग लेते हैं, चार में है सरकारी पदाधिकारी विभिन्न नियुक्तियों के विषय में लोगों से परामर्श करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर आंसर हो जाएगा प्रत्यक्ष लोकतंत्र। प्रत्यक्ष लोकतंत्र है देश के लोग नीति निर्माण कार्य तथा प्रशासन में सीधे भाग लेते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका तैंतालीस है। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी कहाँ स्थित है? नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी कहाँ स्थित है? एक में है गोवा पणजी, दो में है लखनऊ उत्तर प्रदेश, तीन में है पुणे महाराष्ट्र, चार में है नागपुर महाराष्ट्र। जल्दी से बताइएगा तैंतालीस नंबर का आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ये गोवा पणजी में स्थित है। चौवालीस बढ़ते हैं, चौवालीस नंबर क्वेश्चन है आपका। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि देश के किस राज्य में सबसे पहले जमींदारी उन्मूलन कानून बना? जमींदारी उन्मूलन कानून किस राज्य में? तो एक में है बिहार में, दो में महाराष्ट्र में, चार में तीन में पश्चिम बंगाल और चार में मध्य प्रदेश। तो जल्दी से बताइएगा किस राज्य में बना। तो जनसंख्या महाराष्ट्र है जो जनसंख्या की दृष्टि से सेकेंड सबसे बड़ा राज्य है, और फर्स्ट में कौन है जनसंख्या की दृष्टि से? तो यू पी। और थर्ड नंबर पे आप लोग बता ही सकते हैं कौन सा राज्य है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक बिहार है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका पैंतालीस। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत की राष्ट्रगीत की रचना किसने की? इसमें देखिए राष्ट्रगान नहीं लिखा हुआ है, राष्ट्रगीत लिखा हुआ है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा राष्ट्रगीत। राष्ट्रगीत की रचना किसने की? एक में रविंद्रनाथ टैगोर, दो में बंकिम चंद्र चटर्जी, तीन में श्री अरविंद, चार में महात्मा गांधी।
तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, बंकिम चंद्र चटर्जी। कितने सेकंड में गाया जाता है राष्ट्रगीत को? तो बावन सेकंड में। और राष्ट्रगान की रचना किसने की है? आपसे पहले पूछा गया है कि राष्ट्रगान की रचना किसने की है, तो राष्ट्रगान की रचना रविन्द्रनाथ टैगोर ने की है। और छियालीस नंबर क्वेश्चन है आपका, forty six forty six question है कि लाल बहादुर शास्त्री की पहचान और भी थी, जैसे लाल बहादुर शास्त्री को और किस उपनाम से जाना जाता था? तो एक में है गुरुजी, दो में है शांति दूत, तीन में है पंजाब केसरी, चार में है महात्मा। तो गुरुजी के नाम से किसे जाना जाता है? तो गुरुजी के नाम से रविंद्रनाथ टैगोर, जिन्होंने राष्ट्रीय गान को लिखा है, रविंद्रनाथ टैगोर को जाना जाता है गुरुजी के नाम से, रविंद्रनाथ टैगोर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का ऑप्शन दो, शांति दूत के नाम से जाना जाता है। और पंजाब केसरी के नाम से किन्हें जाना जाता है? तो लाला लाजपत राय को हम लोग पंजाब केसरी के नाम से जा, जानते हैं, लाला लाजपत राय। लाजपत राय का उपनाम क्या है? उपनाम क्या है? तो पंजाब केसरी। और महात्मा को तो महात्मा गांधी सभी जानते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका छियालीस छियालीस सैंतालीस है। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है आपका, Magsaysay award, Magsaysay award Ramon Magsaysay के नाम से प्रचलित है। वह जमीन सुधार कार्यक्रम से साम्यवादी लोगों के प्रभाव को दूर करने के लिए भी मशहूर थे। हुए तो रमन मैग्सेसे प्रभाव तो आपका एक में है फिलीपींस के प्रमुख थे, दो में स्पेन के प्रमुख थे, तीन में स्कॉटलैंड के प्रमुख थे और चार में मलेशिया के प्रमुख थे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number A Philippines, Philippines के पर प्रमुख थे। और फिलीपींस की राजधानी कहाँ है? तो फिलीपींस की राजधानी आपकी मनीला, मनीला है। आप लोग याद रखिएगा, बहुत बार पूछा गया है कि फिलीपींस की राजधानी कहाँ है, तो फिलीपींस की राजधानी मनीला मनीला में है। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि बाबर ने अपने अनुभवों का वर्णन किया है किस पुस्तक में? बाबर ने अपने अनुभवों का वर्णन किया है किस पुस्तक में? और बाबर को मुगल साम्राज्य का संस्थापक भी कहा जाता है, आप लोग याद रखिएगा, बाबर को मुगल मुगल साम्राज्य मुगल साम्राज्य का संस्थापक किसे कहा जाता है? तो बाबर को। बहुत आप लोग याद रखिएगा, पूछ लिया जाता है कि मुगल साम्राज्य का संस्थापक किसे कहा जाता है, तो बाबर को कहा जाता है। तो उसकी एक किस पुस्तक में वर्णन किया है? एक में है तुजुके बाबरी, दो में है तुजुक ई सल्तनत, दो में है खर्चा ई बाबरी, चार में इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तुजुक ई बाबरी में किया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका उनचास, उनचास नंबर क्वेश्चन है, उनचास नंबर फोर्टी नाइन, बिहार में तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? एक में टाटा नगर, दो में है मुरी में, तीन में है पतरातू में, चार में है बरौनी में। तो बिहार में तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर बरौनी में स्थित है तेल शोधक कारखाना। आज का अंतिम और लास्ट क्वेश्चन है पचास नंबर, पचास नंबर क्वेश्चन है आपका, नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन है एक में कोलकाता, दो में मुंबई, तीन में नई दिल्ली, चार में गुवाहाटी। तो जल्दी से बताइए। और टोटल पचास क्वेश्चन में से आपने कितने प्रश्नों का राइट आंसर दिया है और कितने का आप नहीं जानते थे और कितने का आपने रॉन्ग आंसर दिया है, कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। और आ, मैं साइंस का पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस क्वेश्चंस हैं जो उसका अलग से सेट लाऊंगा, जिसमें पच्चीस है जो साइंस का क्वेश्चन रहेगा और बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा साइंस, जो कि आपका रेलवे हो गया, bssc हो गया, bssc हो गया और भी सभी एग्जामों के लिए दृष्टि से महत्वपूर्ण रहता है। bssc सभी एग्जामों की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं सभी में साइंस पूछा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक कोलकाता में। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो थोड़ा सा लाइक लाइक से लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, साथ में शेयर भी कर दीजिए ताकि और भी दोस्तों के पास पहुंचे ये वीडियो। मिलते हैं फिर से एक नए सेट में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.